हाई गाईज आएम अभीजीत आनन्द फांडर देटीफर्स टेरा बैक अगें विडियो दोस्तो आज का वीडियो बहुत इंपोर्टेंट है ये वीडियो उन पैसेंट्स के लिए बहुत इंपोर्टेंट है जो होस्पिटल में है कोविड पॉजिटिव हैं जो घर में भी है कोविड पॉजिटिव हैं ये आभी का बहुत बड़ा ब्रेकिंग न्यूज है बहुत ही इंपोर्टेंट खबर है पूरा वीडियो जरूर देखिएगा डियाडियो ने अगें कहरा हूँ डियाडियो ने टू डीजी लांच कर दी है ये टू डीजी है क्या ये एंटी कोव मेडिसीन है जो डीयाडियो द्वारा लांच कर दी गई है अभी रक्षा मंत्री राजनास सिंग जी और केंद्र स्वास्तर मंत्री डॉक्टर हर्स वर्धन जी ने दोनों ने मिलके ये अभी इनकी इसकी पहली खेप लांच की है डीयाडियो के अनुसार टू डीजी डी ऑक सीडी ग्लूकोस दवा को दे इंस्टिट ओफ नुकलर मेडिसीन एंड एलाइट सेंसेज दवारा हैदराबाद के डॉक्टर रेड़ी के साथ मिलकर तैयार किया गया है हाल ही में क्लिनिकल ट्राइल से पास होने के बाद ड्रक्स कंट्रोल जेनरल ओफ इंडिया डीजी सी आई ने इस दवा का इमर्जेंसी यूज के लिए घोसना कर दी है प्रस्तावित कर दिया गया है इस दवा का दिस देश में अब इमर्जेंसी यूज के लिए मोहर लग च जिस भी पेसेंट का oxygen level कम है या उनका oxygen की जरुवत है तो उन्हें अब oxygen पे निर्बर उतना नहीं रहना पड़ेगा ये दवा उन्हें oxygen की fulfillment oxygen को बढ़ानी में काफी मदद करेगा ये दवा जो भी वायरिस से प्रभावित cells हैं उस cells में जाकर काम करेगा और जो भी प्रभावि cells हैं उस cells को बढ़ने से रोग देगा बहुत सारे कोवीट पॉजिटिव पेसेंट्स पे ये दवा ट्राइल किया गया है और उनकी रिपोर्ट बहुती जल्दी negative आई है बहुत सारे पेसेंट का RTP PCR रिपोर्ट भी बहुत जल्दी negative आया है इस दवा के सेवन से सरकार का कहन है कि इसका production भी easy है और बहुती जल्द बहुती जल्द सारे देश में इस दवा को अविलेवल करवा दिया जाएगा ऐसे ही informative वीडियो के लिए हमारे चैनल को subscribe कर दीजे वीडियो को like कर दीजे और ये वीडियो जरू सब को share करें कि ये बहुत important news है और जो भी covid positive पेसेंट स कर दो